जब भी किसी राज्य में चुनावी साल आता है तो महिला सुरक्षा को एक बड़ा मुद्दा बनाया जाता है। हमेशा विपक्ष की ओर से महिला सुरक्षा को हथियार बनाकर सरकार को घेरने का प्रयास किया जाता है और महिला सुरक्षा में कितनी सरकारें सफल हो पाई, आंकड़ों के आधार पर इसके अपने अपने तर्क दिए जाते हैं। Rajasthan विधानसभा चुनाव अब अपने चरम पर पहुंच चुका है। पिछले 5 सालों से सरकार ने क्या किया ये जनता को बताया जा रहा है, लेकिन जब बात महिला सुरक्षा की आती है तो नजरें चुराना भी लाजमी बनता है, क्योंकि पूरा Rajasthan जानता है कि महिला सुरक्षा के दावे सिर्फ दावे ही बनकर रह गए, जबकि धरातल पर हालात बद से बदतर स्थिति में पहुंचे हैं। Rajasthan में महिलाओं और नाबालिग बालिकाओं के साथ हो रही दुष्कर्म की घटनाओं के आंकड़े चौंकाने वाले हैं। चाहे 4 साल की बच्ची हो या अधेड़ महिला, सुरक्षा के लिहाज से हर किसी ने खुद को ठगा सा महसूस किया है। congress सरकार के राज की बात की जाए तो पिछले 5 सालों में बच्चियों के साथ दुष्कर्म की घटनाओं में 2.79% की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। अभी कुछ दिन पहले ही सितंबर 2023 में जयपुर जिले के पापड़ गांव में महिला के साथ rape किया गया और उसको जला दिया गया। तो वहीं दुष्कर्म की घटनाएं Rajasthan के हर हिस्से से सरकार को झकझोर रही है, लेकिन इंसाफ के नाम पर सिर्फ घर जाकर ढांढस के अलावा पीड़िताओं को कुछ नहीं मिला। अगर ncrb के आंकड़ों की बात की जाए तो Rajasthan में महिला अत्याचारों के मामलों में बढ़ोतरी हुई है। वर्ष 2019 में लगभग 5800 केस दर्ज किए गए और समय के साथ साथ इन आंकड़ों में बढ़ोतरी ही होती नजर आई। मुख्यमंत्री ashokgehlot जहां गारंटियों की सौगात बांट रहे हैं, तो वहीं अब बड़ा सवाल ये है कि साल 2023 के विधानसभा चुनाव में congress के प्रत्याशी अपने क्षेत्रों में महिला सुरक्षा पर आखिर क्या गारंटी देंगे।